अपने मोबाइल फ़ोन में फेसबुक की कोई भी स्टोरी को अपने WhatsApp status par kaise लगा सकते हैं। हेलो दोस्तों, आज के इसी वीडियो में जानेंगे कि अपने मोबाइल में फेसबुक पर हमने कोई स्टोरी पोस्ट करके रखी है तो उसको हम WhatsApp status par kaise लगा सकते हैं, जानेंगे पूरी वीडियो डिटेल के साथ में। तो दोस्तों आप इसी वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देख लेना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा तो दोस्तों आपको भी समझ में आ जाएगा और आप भी अपने मोबाइल में फेसबुक पर किसी भी स्टोरी को whatsapp पर लगाना सीख जाओगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब कर देना और आपको पास में बेल घंटी दिखाई दे रही उसको भी ऑल पर प्रेस कर देना। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में फेसबुक अकाउंट को ओपन कर लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा मैंने फेसबुक पर इस स्टोरी को पोस्ट करके रखी है, तो इस स्टोरी को अपने whatsapp पर kaise लगा सकता हूँ। क्या दोस्तों आपने भी फेसबुक पर कोई स्टोरी पोस्ट करके रखी है वो अपने मोबाइल में उसको कैसे यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों आप अपने मोबाइल में उस स्टोरी पर क्लिक कर लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर कोने में थ्री डॉट का बटन दिखाई दे रहा, उस पर आपको क्लिक कर लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा सेव वीडियो, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो गाइस ये वीडियो होगा वो अपनी मोबाइल की गैलरी में सेव हो जाएगा। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में मोबाइल की गैलरी को ओपन कर लेना और दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा मेरे पास ये वीडियो आ चुका है। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में WhatsApp एप्लीकेशन को ओपन कर लें। ऐसे दोस्तों आप अपने मोबाइल में WhatsApp एप्लीकेशन को ओपन करके आपको अपने स्टेटस पर क्लिक करोगे तो गाइस आपने जो वीडियो को डाउनलोड किया था वो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जैसे उस पर क्लिक करके आप इस वीडियो को अपने मोबाइल में WhatsApp status पर लगा सकते हो। क्या दोस्तों आपने भी अपने मोबाइल में WhatsApp status पर लगाना चाहते हो तो इस प्रकार लगा सकते हो। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी तो वीडियो को लाइक जो कर देना और फ्रेंड्स से वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइबर जरूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।